नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके official YouTube channel Guruji special classes में। मैं हूं निमाई सारा, आपके समक्ष उपस्थित हूं साइकोलॉजी विषय वस्तु को लेकर। स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं शैक्षिक प्रबंधन एवं प्रशासन टॉपिक पर बेस्ड Practice set 4 के बारे में। जैसे कि आप सब जानते हैं कि हम लास्ट क्लासेस के माध्यम से तीन Practice set इस टॉपिक से रिलेटेड कर चुके हैं, जिसके अंतर्गत लगभग हमने 45 प्रश्न सॉल्व कर लिए हैं और जाना है कि इस टॉपिक से रिलेटेड हमें किस तरीके से कंटेंट को कवर करना होता है और उन कंटेंट पर बेस्ड किस तरीके के प्रश्न इस टॉपिक से रिलेटेड पूछे जाते हैं। आज की क्लास में हम Practice set 4 सॉल्व करने वाले हैं, जिसके अंतर्गत और कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न जो इस टॉपिक पर बेस्ड बीएड या डीएलएड के एग्जाम में आए हुए हैं, तो उन सभी प्रश्नों के साथ मैं आपके समक्ष उपस्थित हुआ हूं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास और जानते हैं आज की क्लास का पहला क्वेश्चन और इस Practice set सीरीज का 46 क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। क्वेश्चन नंबर 46 में आपसे कहा गया है स्टूडेंट्स की कक्षा कक्ष में सीखने सिखाने की सामग्रियों को रखने का स्थान कहलाता है। यानी कि देखिए कक्षा कक्ष में, यानी कि जब आप किसी कक्षा में सीखने सिखाने की सामग्रियों को रखते हैं, यानी कि जो चीज़ें आप बच्चों को टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के दौरान जिन सामग्रियों का आप उपयोग करते हैं, उन सामग्रियों को जब आप कक्षा कक्ष में रखते हैं तो उस स्थान को क्या कहते हैं, ये आपसे पूछा गया है। ऑप्शन ए कहता है खेल कॉर्नर, ऑप्शन बी कहता है लर्निंग कॉर्नर, ऑप्शन सी कहता है कक्षा लाइब्रेरी और ऑप्शन डी कहता है मैजिक कॉर्नर। तो आपको बताना है कि इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन क्या हो सकता है। यानी कि टीचर जो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के दौरान जिन सामग्रियों का उपयोग करता है, उन सामग्रियों को जो कक्षा में, कक्षा कक्ष में जहां रखा जाता है उस स्थान को कहा जाता है, तो उस स्थान को स्टूडेंट्स कहा जाता है लर्निंग कॉर्नर। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका लर्निंग कॉर्नर। आई होप आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कहता है स्टूडेंट्स की कार्य पुस्तिकाएं बच्चों को अधिकाधिक अवसर उपलब्ध कराती है। देखिए जो कार्य पुस्तिकाएं हैं, यानी कि जिसमें बच्चों को कार्य दिया जाता है, वो बच्चों को अधिक से अधिक अवसर उपलब्ध कराती है। तो किस चीज़ के अवसर उपलब्ध कराती है? ऑप्शन ए कहता है खेलने के, ऑप्शन बी कहता है पढ़ने के, ऑप्शन सी कहता है अभ्यास करने के और ऑप्शन डी कहता है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आपको बताना है कि जो बच्चे वर्क करते हैं वो अधिक से अधिक अवसर उपलब्ध कराते हैं किस चीज़ के। तो स्टूडेंट्स अगर हम तीनों ऑप्शनों की बात करें तो कार्य पुस्तिकाएं खेलने के अधिकाधिक अवसर तो उपलब्ध नहीं कराती और ना ही पढ़ने के, अभ्यास करने के सबसे अधिक अवसर उपलब्ध कराती है। और आप जानते हैं कि जो बाल केंद्रित शिक्षा है इसमें अभ्यास पर बहुत ज़्यादा जोर दिया गया है, क्योंकि जो बच्चा जितना ज़्यादा अभ्यास करेगा, जिस चीज़ की अभ्यास करेगा उस फील्ड में वो बेहतर से बेहतर बनता जाएगा। तो इसलिए हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यास कराया जाए। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन भी आपका हो जाएगा अभ्यास करने के। आई होप आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पाए होंगे।
चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 48 आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन 48 आपसे कहता है स्टूडेंट्स की बेसिक शिक्षा अधिनियम पारित हुआ। देखिए जिला बेसिक शिक्षा समिति की स्थापना की गई थी 1971 में और इसके अंतर्गत बेसिक शिक्षा अधिनियम पारित किया गया था। तो ये कब किया गया था ये आपसे पूछा गया। ऑप्शन ए कहता है वर्ष 1960 में, ऑप्शन बी कहता है वर्ष 1965 में, ऑप्शन सी कहता है वर्ष 1968 में और ऑप्शन डी कहता है वर्ष 1972 में। तो जो जिला बेसिक शिक्षा समिति का गठन किया गया था वो सन 1971 में किया गया था और बेसिक शिक्षा अधिनियम इसके बाद अप्लाई किया गया था सन 1972 में। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका वर्ष 1972। आई होप आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पा रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन 49 आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि शिक्षकों को शैक्षिक सपोर्ट प्रदान करने हेतु जनपद स्तर पर स्थापित अकादमिक संस्था है। यानी कि देखिए शिक्षकों को शैक्षिक सपोर्ट यानी कि जो टीचर होते हैं उनको शैक्षिक शिक्षा से रिलेटेड सपोर्ट प्रदान करने के लिए जनपद स्तर पर यानी डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जो स्थापित अकादमिक संस्था है वो क्या है। ऑप्शन ए कहता है S C E R T, option B कहता है आंग्ल भाषा शिक्षण संस्था, ऑप्शन सी कहता है ब्लॉक संसाधन केंद्र और ऑप्शन डी कहता है जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्था। तो आपको बताना है कि जो टीचर होते हैं उनको जो टीचिंग से रिलेटेड सपोर्ट प्रदान करने के लिए डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जिस संस्था को स्थापित किया गया है उस संस्था का नाम। तो देखिए S C E R T state level पर है, आंग्ल भाषा शिक्षण संस्था ये भी आपके स्टेट लेवल पर है और ब्लॉक संसाधन केंद्र ये आपके ब्लॉक लेवल पर है, लेकिन यहाँ पर जनपद स्तर की बात की गई है और ये आपका जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्था मतलब डाइट की बात की गई है, जिसका फुल फॉर्म आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि district institute of education and training, जिसे हिंदी में कहा जाता है जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्था। ठीक, तो इसकी स्थापना की गई 1987 में और इसकी स्थापना 33 जिलों में की गई और डाइट के कार्य को सुचारू रूप से संचालित करने के लिए 7 विभागों को डेवलप किया गया है। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का जनपद स्तर पर जो है वो आपकी जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्था है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन आपका बनता है जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्था। आई होप आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पाए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 50 आपसे क्या कहता है। तो क्वेश्चन नंबर 50 में आपसे कहा गया स्टूडेंट्स कि विद्यालय में सभी कक्षा कक्षों में नियमित पठन पाठन हेतु बनाई जाती है। देखिए विद्यालय में यानी कि जो स्कूल है उसमें सभी कक्षा कक्षों में नियमित पठन पाठन यानी कि जो पठन पाठन की प्रक्रिया है यानी टीचिंग लर्निंग जो प्रोसेस है इसको नियमित रूप से यानी कि एक सिस्टम के तहत चलाने के लिए क्या बनाई जाती है। ऑप्शन ए कहता है शिक्षक डायरी, ऑप्शन बी कहता है मूल्यांकन योजना, ऑप्शन सी कहता है समय सारणी और ऑप्शन डी कहता है इकाई योजना। अब आपको बताना है कि विद्यालय में सभी कक्षा कक्षों में नियमित पठन पाठन हेतु बनाई जाती है, क्या सभी कक्षा में शिक्षक डायरी बनाई जाती है या मूल्यांकन योजना या समय सारणी या फिर इकाई योजना। तो स्टूडेंट्स आप जानते हैं कि विद्यालय में कक्षा कक्ष में नियमित पठन पाठन के प्रोसेस को नियमित रूप से चलाने के लिए हमें टाइम टेबल की आवश्यकता होती है, यानी कि हम एक टाइम टेबल्स के अकॉर्डिंग ही नियमित पठन पाठन के प्रोसेस को करते हैं। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बन जाएगा आपका सी, यानी समय सारणी, यानी टाइम टेबल को हम कहते हैं समय सारणी। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका समय सारणी। आई होप आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक भी ईजिली पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट 51 क्वेश्चन आपसे क्या कहता है। तो क्वेश्चन नंबर 51 में आपसे कहा गया स्टूडेंट्स कि विद्यालय समय सारणी होनी चाहिए, यानी कि जो विद्यालय समय सारणी है वो कैसी होनी चाहिए। ऑप्शन ए कहता है कठोर, ऑप्शन बी कहता है लचीली, ऑप्शन सी कहता है अपरिवर्तनीय और ऑप्शन डी कहता है इनमें से कोई नहीं। तो स्टूडेंट देखिए, जो टाइम टेबल विद्यालय की होनी चाहिए वो किस प्रकार की होनी चाहिए। कठोर तो बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए और अपरिवर्तनीय भी नहीं होने चाहिए, यानी कि समय समय पर उसे परिवर्तन भी करने चाहिए और इनमें से कोई नहीं भी नहीं हो सकता। तो बचा हुआ ऑप्शन आपका बनता है लचीली, यानी लचीली का मतलब होता है स्टूडेंट्स फ्लेक्सिबिलिटी। कहने का मतलब ये है कि ऐसा नहीं है कि आप जो टिपिकल सब्जेक्ट जो होते हैं उनको आप लगातार एक साथ कर दे और जो इजी वाले सब्जेक्ट्स होते हैं उनको आप बाद में कीजिए या स्टार्टिंग में इजी वाले कीजिए, बाद में टफ वाले सब्जेक्ट्स को कीजिए, ऐसा नहीं करना चाहिए। मतलब एक टफ सब्जेक्ट्स के साथ दो इजी सब्जेक्ट्स को इंक्लूड करना चाहिए। इस तरीके से आपकी समय सारणी तैयार होनी चाहिए। कहने का मतलब ये है कि अगर मैथ्स का पीरियड आपके स्टार्टिंग में इंटरवल से पहले है तो साइंस का पीरियड आपके इंटरवल के बाद होना चाहिए। तो इस तरीके से आपको जो है समय सारणी को एडजस्ट करना चाहिए, यानी कि फ्लेक्सिबल करना चाहिए कि एक टफ सब्जेक्ट्स के साथ दो ईजी सब्जेक्ट्स इस तरीके से डिज़ाइन होने चाहिए जिससे टाइम टेबल ईजी हो और बच्चे को सब्जेक्ट्स को समझने में परेशानी ना हो। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बनता है आपका लचीली। आशा करता हूँ कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पाए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चंस पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 52 आपसे क्या कहता है। तो क्वेश्चन नंबर 52 में आपसे पूछा गया स्टूडेंट्स कि जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान में विभागों की संख्या है, यानी कि जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्था, जिसका मतलब आपका डाइट यानी कि district institute of education and training में विभागों की संख्या आपसे पूछी गई है। और ऑप्शन ए कहता है तीन, ऑप्शन बी कहता है चार, ऑप्शन सी कहता है पाँच और ऑप्शन डी कहता है सात। तो अब आपको बताना है इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन आपके हिसाब से क्या हो सकता है। फ्रेंड्स, अगर आपने कंटेंट वाले पोर्शंस को बहुत अच्छे से कवर किया है तो इस क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक आप इजीली जा सकते हैं, क्योंकि जब हम राज्य स्तर पर जो शैक्षिक संस्थानों के बारे में डिटेल में बातचीत कर रहे थे उस दौरान आपका एक पॉइंट आता है डाइट का, जिसे हम district institute of education and training कहते हैं, जिसे हिंदी में जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्था कहा जाता है। इसकी स्थापना 1987 में की गई थी और इसकी स्थापना 33 जिलों में की गई थी और डाइट के कार्य को सुचारू रूप से संचालित करने के लिए सात विभागों को सम्मिलित किया गया, यानी कि कितने विभागों को सम्मिलित किया गया, तो सात विभागों को सम्मिलित किया गया। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर D. I hope आप मेरी बातों को समझ पाए हैं, कंटेंट को आपने रिवाइज किया और क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक आप इजीली पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 53 आपसे क्या कहता है। तो क्वेश्चन नंबर 53 में आपसे पूछा गया स्टूडेंट्स कि इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय ignou की स्थापना हुई। देखिए ignou की स्थापना आपसे डायरेक्ट पूछी गई है, अब आपको बताना है कि ignou की स्थापना कब हुई। ऑप्शन ए कहता है वर्ष 1980 में, ऑप्शन बी कहता है वर्ष 1985 में, ऑप्शन सी कहता है वर्ष 1990 में और ऑप्शन डी कहता है वर्ष 1992 में। अब आपको बताना है इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन क्या हो सकता है। आशा करता हूं कि आप कंटेंट वाले पोर्शंस को बहुत अच्छे से कवर करके आए हैं। ignou का फुल फॉर्म आप जानते ही हैं और इसकी स्थापना कब की गई थी, इसका मुख्यालय कहाँ है, इसको हमने डिटेल में डिस्कशन किया है कंटेंट वाले पोर्शंस में। तो उसके अंतर्गत आप राइट ऑप्शन तक इजीली पहुंच सकते हैं, यानी कि ignou की स्थापना आपकी 1985 में हुई है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन आपका बन जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 54 आपसे कहता है स्टूडेंट्स, अध्यापक शिक्षा संस्थानों को प्रमाणित करने या मान्यता देने का कार्य करने वाली संस्था है। देखिए अध्यापक शिक्षा संस्थानों को, यानी कि जो अध्यापक शिक्षा संस्थान होते हैं उनको प्रमाणित करने या मान्यता देने के जो कार्य करने वाली संस्था है उसका क्या नाम है, ये आपसे पूछा गया है। ऑप्शन ए कहता है राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद यानी NCTE, ऑप्शन बी कहता है न्यूपा यानी NUEPA, ऑप्शन सी कहता है NCERT और ऑप्शन डी कहता है सीमेट। अब आपको बताना है कि इन चार ऑप्शनों में कौन सा ऑप्शन आपके हिसाब से बेस्ट हो सकता है। जो अध्यापक शिक्षा संस्थान को प्रमाणित करने या मान्यता देने वाली जो संस्था है उसको हम क्या कहते हैं। तो स्टूडेंट्स इसमें मैंने NCTE जो आपका national council for teacher education होता है, यानी जिसे हम राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद कहते हैं, इसका कार्य होता है कि शिक्षकों को मान्यता देना एज अ टीचर पढ़ाने के लिए। तो ऐसे शिक्षण संस्था जहां पर अध्यापकों को मान्यता दी जाती है तो ऐसे संस्थान को हम NCTE कहते हैं और इसकी स्थापना 1995 में की गई। इसका मुख्यालय न्यू दिल्ली में है और इसमें कुल सदस्यों की संख्या 41 है, जिनको हमने कंटेंट वाले पोर्शंस में डिटेल में डिस्कशन किया है। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद यानी NCTE। तो अध्यापक शिक्षा संस्थानों को प्रमाणित करने या का मान्यता देने वाली संस्था है आपका राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद। I hope आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 55 आपसे क्या कहता है। तो क्वेश्चन नंबर 55 आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि राज्य शिक्षा संस्था की स्थापना किस वर्ष की गई। देखिए राज्य शिक्षा संस्था यानी कि स्टेट इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन की स्थापना किस वर्ष की गई ये आपसे पूछा गया। ऑप्शन ए कहता है 1964, ऑप्शन बी कहता है 1965, ऑप्शन सी कहता है 1960 और ऑप्शन डी कहता है 1957। अब आपको बताना है कि राइट ऑप्शन इस क्वेश्चन का क्या हो सकता है। तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन होगा ये मैंने आपको कंटेंट वाले पोर्शंस में पढ़ाया कि स्टेट इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन यानी राज्य शिक्षा संस्था की जो स्थापना है वो 1 फरवरी उन्नीस को हुई है और इसका मुख्यालय इलाहाबाद यानी प्रयागराज में है। तो अगर हम ऑप्शंस की बात करें तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा उन्नीस यानी कि option number A. I hope आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक भी ईजिली पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 56 आपसे क्या कहता है। तो क्वेश्चन नंबर 56 NCTE यानी जिसे हम राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद कहते हैं, इसका गठन किया गया यानी कि इसकी स्थापना की गई कब। ऑप्शन ए कहता है 1995, ऑप्शन बी कहता है 1986, ऑप्शन सी कहता है 1987 और ऑप्शन डी कहता है 1981 ईस्वी में। अब आपको बताना है कि इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन क्या हो सकता है। तो NCTE की स्थापना जो है स्टूडेंट्स वो 1995 में की गई है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए यानी 1995। आई होप आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पाए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चंस पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 57 आपसे कहता है स्टूडेंट्स की मानवीय संसाधन नहीं है। देखिए मानवीय संसाधन नहीं है यानी नहीं है आपसे पूछा गया, इसमें कौन सा संसाधन ऐसा है जो मानवीय नहीं है। ऑप्शन ए कहता है बालक, ऑप्शन बी कहता है शिक्षक, ऑप्शन सी कहता है प्रधान अध्यापक और ऑप्शन डी कहता है श्यामपट्ट। देखिए संसाधन की बात अगर हम करें तो जिससे किसी भी कार्य का संपन्न होना उसे संसाधन यानी कि जिसके माध्यम से आप किसी भी कार्य को संपन्न करते हैं उसको हम संसाधन कहते हैं। यहाँ पर बात की गई है मानवीय संसाधन की, यानी मानवीय संसाधन जो मानव हो, तो बालक भी मानव के अंतर्गत आते हैं, शिक्षक भी मानव के अंतर्गत आते हैं और प्रधान अध्यापक भी एक इंसान होता है। तो ये तीनों के तीनों मानवीय संसाधन है, लेकिन अगर मानवीय संसाधन नहीं है तो वो है आपका श्यामपट्ट। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका डी। आई होप आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्वेश्चन नंबर 58 में पूछा गया है कि न्यूपा का मुख्यालय है। देखिए न्यूपा यानी न्यूपा का मुख्यालय आपसे पूछा गया है N U E P A, NUEPA. NUEPA का फुल फॉर्म होता है national university of educational planning and administration, जिसे हिंदी में कहा जाता है राष्ट्रीय शैक्षिक योजना एवं प्रशासन विश्वविद्यालय, और इसकी स्थापना की गई 1962 में। इसका मुख्यालय आपके न्यू दिल्ली में है और इसके उप विभागों की अगर मैं संख्या की बात करूं तो इसके उप विभाग हैं छः। तो यहाँ पर आपसे सीधा सीधा प्रश्न पूछा गया है न्यूपा का मुख्यालय क्या है। अब आपको बताना है कि न्यूपा का मुख्यालय क्या है। ऑप्शन ए कहता है दिल्ली में, ऑप्शन बी कहता है राजस्थान में, ऑप्शन सी कहता है लखनऊ में और ऑप्शन डी कहता है कानपुर में। तो कंटेंट वाले पोर्शन में मैंने आपको डिटेल में बता रखा है, इसलिए आप क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन तक इजीली पहुंच सकते हैं, यानी कि न्यूका न्यूपा का मुख्यालय आपके नई दिल्ली में यानी कि दिल्ली में। तो यही इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा दिल्ली में।
चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 59 आपसे कहता है स्टूडेंट्स, पाठ्य सहगामी क्रियाकलाप की विशेषताएं हैं। देखिए पाठ्य सहगामी यानी पाठ्य पुस्तक से जुड़ी हुई जो सिस्टम होते हैं उसको हम कहते हैं पाठ्य सहगामी, और ऐसे क्रियाकलाप जो आपके पाठ्य पुस्तक से जुड़े हुए हों। ऑप्शन ए कहता है शैक्षिक तथा सांस्कृतिक कार्यक्रम, ऑप्शन बी कहता है राष्ट्रीय पर्व, ऑप्शन सी कहता है वृक्षारोपण और ऑप्शन डी कहता है उपयुक्त सभी। अब आपको बताना है कि पाठ्य सहगामी क्रियाकलाप की विशेषताओं में कौन सा ऑप्शन बेस्ट हो सकता है। देखिए जो आप शैक्षिक और सांस्कृतिक कार्यक्रम विद्यालयों में करते हैं ये भी कहीं ना कहीं आपके पाठ्य से रिलेटेड क्रियाकलाप होते हैं जिसमें आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है। दूसरा स्टूडेंट्स राष्ट्रीय पर्व, यानी कि जो भी आप एजुकेशन प्राप्त करते हैं उसके माध्यम से अगर आपके राष्ट्रीय पर्व हो, जैसे आपकी 26 जनवरी गणतंत्र दिवस, आपका 15 अगस्त स्वतंत्र दिवस, तो ये भी आपके राष्ट्रीय पर्व है और ये भी आपके एजुकेशन का ही एक हिस्सा है, यानी कि आपके पाठ्यक्रम का ही एक हिस्सा है। तो इसकी विशेषताएं भी आपको पता होनी चाहिए, इसकी क्या खासियत है, क्या हमारे लिए महत्व रखते हैं, ये सभी चीज़ों को आपको ध्यान रखना होता है। और नेक्स्ट आपका है वृक्षारोपण, जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, पेड़ पौधे लगाना। एजुकेशन के साथ साथ आपको इन तीनों चीज़ों पर विशेष रूप से ध्यान देने की आवश्यकता है, तो इसीलिए इस क्वेश्चन का बेस्ट ऑप्शन हो जाएगा आपका डी, यानी उपयुक्त सभी। तो पाठ्य सहगामी क्रियाकलाप की विशेषताएं हैं शैक्षिक तथा सांस्कृतिक कार्यक्रम, राष्ट्रीय पर्व, वृक्षारोपण, उपयुक्त सभी। आशा करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक भी इजीली पहुंच पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 60, और इस Practice set का ये लास्ट प्रश्न आपके स्क्रीन पर है। क्वेश्चन नंबर 60 में आपसे पूछा गया स्टूडेंट्स कि जिला स्तर की सर्वोच्च अकादमिक संस्था है। देखिए जिला स्तर के यानी कि डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जो सबसे अच्छा अकादमिक संस्था है, यानी कि बेस्ट सर्वोच्च अकादमिक संस्था क्या है जिला स्तर पर, तो ऑप्शन ए कहता है डायट, ऑप्शन बी कहता है सीमेट, ऑप्शन सी कहता है S C E R T और ऑप्शन डी कहता है बी आर सी। स्टूडेंट्स अगर मैं बात करूं तो सीमेट यानी कि S I E M A T, state institute of educational management and training, जो स्टेट लेवल पर होता है, ये जिला स्तर पर नहीं है। दूसरा है आपका एस सी ई आर टी यानी कि state council of education research and training, ये भी आपके स्टेट लेवल पर है, तो ये दोनों ऑप्शन आपके नहीं हो सकते। और नेक्स्ट है आपका बी आर सी, यानी बी आर सी आपका ब्लॉक स्तर पर है, तो इसलिए ये भी नहीं हो सकता। तो बचा हुआ ऑप्शन आपका ए है डाइट, जिसका फुल फॉर्म आप जानते हैं district institute of education and training, यानी कि जिला स्तर पर जो संस्था है, जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्था के नाम से जिनको हम जानते हैं, इसको हम डाइट कहते हैं, और ये जिला स्तर पर सर्वोच्च अकादमिक संस्था के नाम से जाना जाता है। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका option number A. I hope आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और क्वेश्चन के राइट ऑप्शन तक भी ईजिली पहुंच पाए होंगे। आशा करता हूं कि यहाँ तक जितने भी प्रश्न मैंने आपके साथ डिस्कस किए हैं वो सभी क्वेश्चन आपको क्लियर हो पाए होंगे। लेकिन फिर भी अगर कोई डाउट्स है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा कि आपके डाउट्स को क्लियर करूं। और स्टूडेंट्स ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके इस टॉपिक पर based super TET exam point of view से, क्योंकि ये सभी प्रश्न आपके डीएलएड और बीएड के पाठ्यक्रम से लिए गए हैं। यहाँ पर जितने भी प्रश्न हैं वो सभी आपके बीएड और डीएलएड के एग्जाम्स में आए हुए हैं और ये टॉपिक आपके super tet में विशेष रूप से दिया गया है, तो कोई भी प्रश्न आपके यहाँ से बन सकते हैं। अभी तक आपके जो super tet एग्जाम्स में जो भी प्रश्न है वो ज़्यादा मैक्सिमम नहीं है, क्योंकि ऑब्जेक्टिव में एक ही पेपर हुआ है 2019 6 जनवरी को, तो इसलिए आप बहुत ज़्यादा प्रीवियस ईयर प्रैक्टिस नहीं कर सकते। तो इसका मतलब ये जो पाठ्यक्रम है आपके बीएड और डीएलएड का है, तो इसका मतलब यहीं से आपके प्रश्न बनेंगे। तो इसलिए ये सभी प्रैक्टिस क्वेश्चंस आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैंने कंटेंट को पहले बहुत अच्छे से कवर करने की कोशिश की है ताकि आपको प्रश्नों को सॉल्व करने में आसानी हो, आप समझ पाए कि टॉपिक क्या है, किस तरीके से हमें पढ़ना चाहिए और हमें क्या-क्या पढ़ना है। उनको सबसे पहले मैंने इसलिए आपके साथ शेयर किया है ताकि आपको अंदाज़ा हो पाए कि हमें किस तरीके से कंटेंट को कवर करना होता है। और उसके बाद जो ये प्रश्न है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप इनको प्रैक्टिस करेंगे और कंटेंट वाले पोर्शंस को बार-बार रिवाइज करेंगे तो आपके साइकोलॉजी में 30 प्लस मार्क्स इजीली गेन कर सकते हैं। आशा करता हूँ कि आप मेरी सभी बातों को समझ पा रहे हैं और क्वेश्चंस को भी बहुत अच्छे से क्लियर कर पाए होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि इसी तरीके के बेनिफिशियल वीडियो जब भी मैं आपके लिए लाऊं तो आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलते रहें। धन्यवाद। जय हिंद।